जय हिंद फ्रेंड, हम लेकर आ रहे हैं आप लोगों के सामने क्लास बारह में हिस्ट्री का पहला चैप्टर। इसे कई बार हमने अपने चैनल पर पढ़ाया है, लेकिन जिस चैनल पे अभी आप देख सकते हैं, देख रहे हैं, उस पे पहली बार हम इसे पढ़ा रहे हैं और बोर्ड के सामने ही इसे हमारा पढ़ाने का उद्देश्य था, बट बोर्ड के सामने थोड़ी सी लाइटिंग प्रॉब्लम आ रही थी तो कोशिश की हमने, बट सही नहीं दिख रहा था, तो इस वजह से पीपीटी और पीडीएफ के फॉर्म में आप लोगों के सामने अभी प्रोवाइड कर रहे हैं। देखते हैं, इसमें आपका कुछ भी नहीं छूटने वाला है, सब कुछ इसमें कवर किया जाएगा। हाँ, ये पीपीटी में एक थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है कि ये सब आपके सामने बना के रखना पड़ता है पहले से ही, इसमें थोड़ा टाइम तो लग ही जाता है, ठीक ना। ये सब आपके सामने पहले से बना के रखना पड़ता है और ये भी ठीक भी है कि आपके सामने हम लोगों के साथ डिजिटल बोर्ड पे हम लोग नहीं रहते तो ये साथ में आपको नोट्स वगैरह बनाने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो हम लोग इसमें स्टार्ट करते हैं, क्या-क्या देखने वाले हैं, तो इसमें सब कुछ हम कवर करेंगे, आपके साथ इमेज शेयर करेंगे, सब दिखाएंगे। तो इसमें देखते हैं, सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता की बात कर हम लोग करें तो इसमें कुछ प्रमुख स्थल थे, जिसमें मांडा है, मांडा के साथ साथ हड़प्पा है, इसमें मांडा, हड़प्पा, ये कुछ स्थल हैं जिनके बारे में हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले इसमें हम देखते हैं जितने स्थल हैं सब कुछ जानकारी देंगे। पहले देखिए तो यहाँ पे मांडा है, फिर ये हड़प्पा है, यहाँ मोहनजोदड़ो है, चन्हूदड़ो, और इधर आप देखेंगे तो फिर धौलावीरा, कालीबंगा, रोपड़, बनवाली, राखीगढ़ी, यहाँ पे आलमगीरपुर। तो इस तरीके से इसके स्थान हैं, जिसमें फिर यहाँ इधर देखेंगे सुतकांगेडोर, तो ये सुरकोटड़ा, रंगपुर, लोथल, तो इस तरीके के कुछ स्थल हैं और इन स्थलों के बारे में हमको डिटेल में देखना है जितने भी स्थल हैं, लेकिन कुछ इसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उनके बारे में हम विशेष चर्चा करेंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। आइए इसमें बात कर लेते हैं, इसके कुछ स्तर भी, अ, मतलब कि यहाँ पे विस्तार भी रहते हैं। थोड़े से इमेज में इसमें थोड़ी सी दिक्कत है कि ये फुल एच डी आपको इमेज मिल नहीं पाएगा, क्योंकि इसको हमने डाउनलोड करने का प्रयास किया बट हो नहीं रहा था वहाँ से, ठीक ना। तो इसमें थोड़ा सा जो है इमेज में आपको दिख रहा होगा, बाकी सब पीपीटी वगैरह क्लियर दिखेगी। तो इसमें बात करेंगे हम लोग विस्तार का, तो उत्तर में देखेंगे मांडा रहेगा चेनाब नदी पर, और पूर्व में देखेंगे तो आलमगीरपुर हिंडन नदी पर, पश्चिम में सुरकांगेडोर दास्क नदी पर, और दक्षिण में दक्षिण में रहेगा दैमाबाद जो कि प्रवरा नदी पर है, गोदावरी नदी की एक सहायक नदी है। आइए क्या कहना चाहते हैं इन सभी बातों को हम आपको बताते हैं।
सबसे पहले ध्यानपूर्वक इस सादे पेज पर आप देखिए और इस समय अपने ध्यान को यहाँ केंद्रित कीजिए। पहली बात यह है कि हम बात कर रहे हैं सिंधु घाटी सभ्यता की। तो सिंधु घाटी सभ्यता एक त्रिभुजाकार आकृति है। जी हाँ, ये त्रिभुजाकार आकृति है। यहाँ पर हम देखेंगे तो ऊपर की तरफ जब भी हमें ये ध्यान देना है कि अगर मानचित्र में आप कभी भी देखते हैं तो यहाँ आपको ध्यान देना चाहिए कि जब ऊपर की ओर बात करें तो यहाँ पे नॉर्थ होता है, नीचे की तरफ साउथ होता है और इधर ईस्ट और इधर वेस्ट। ये चार बातें आपको ध्यान देना है। और यहाँ पर हम देखते हैं जब कभी हम जिक्र करते हैं तो हम कहेंगे कि उत्तर की ओर, तो आप समझ जाइएगा ये ऊपर की बात हो रही है, तो उत्तर की ओर जो सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे ऊपरी स्थल रहता है उसी को जो है हम लोग यहाँ पे अभी देख रहे थे, जिसे हम नाम देते हैं मांडा। मांडा। नीचे की ओर यहाँ पे एक स्थल है जिसका नाम हम जानते हैं दैमाबाद, ये दैमाबाद है। और इधर हम देखते हैं तो इधर रहेगा एक स्थल है जिसका नाम है आलमगीरपुर। आलमगीरपुर की बात करते हैं तो यहाँ पे रहेगा, एक मिनट, इधर रहेगा आलमगीरपुर, गड़बड़ हो जा रहा है, आलमगीरपुर। और इधर जो रहेगा सबसे लास्ट में सुतकांगेडोर। ये चार स्थान आपको याद रखने हैं, ठीक है ना। ये चार स्थान आपको याद रखना है। ऊपर की तरफ आप ध्यान देंगे मांडा को, नीचे ध्यान देंगे यहाँ पे दैमाबाद को। इसको हम आपको एक ट्रिक के माध्यम से बताते हैं। तो यहाँ आप देखिए ऊपर की तरफ मांडा, नीचे दैमाबाद, यहाँ आप देखेंगे आलमगीरपुर और यहाँ पर रहेगा सुतकांगेडोर। इसके लिए आपको ट्रिक याद रखना है कि जब आप यहाँ पे ध्यान देंगे कि इस तरीके से चार भागों में बटा है, तो ऊपर है मांडा, यहाँ पे आपको याद रखना है, ठीक है ना। मांडा है तो यहाँ पे आपको केवल क्या याद रखना है, सम बराबर ऐड, ठीक ना, यानी कि सम और बराबर ऐड।
ये सा से हो जाएगा सुत कांगेडोर और माँ से हो जाएगा मांडा, ए से हो जाएगा आलमगीरपुर और डी से हो जाएगा दैमाबाद। तो यहाँ पे हो गया आपका सुत कांगेडोर और यहाँ पे हो गया आपका मांडा, ये आलमगीरपुर हो गया और ये हो गया आपका दैमाबाद। तो इस ट्रिक से आपको इसके चारों स्थान के नाम याद रखने हैं। बाकी हम देखते हैं कि ये चार स्थान जो हैं इनका सबसे पूर्वी पश्चिमी स्थल कौन-कौन सा है, ये सब देखेंगे। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं, ये एक तरीके से केवल आपको बता रहे थे कि किस तरीके से इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। इन सभी बातों पे हम चर्चा करते हैं, लेकिन देखते हैं कि आखिर इसकी शुरुआत कैसे होती है। तो एक क्लास आपकी काफ़ी लंबी होने वाली है और कई क्लास इसमें थी जो आपको मिली हिस्ट्री से जुड़ी हुई, तो जो कि 10 मिनट 12 मिनट में कुछ छोटे-छोटे टॉपिक को हमने कवर भी किया था। एक क्लास पूरा कंप्लीट करने में आपको एक घंटे से ज़्यादा समय भी लग सकता है। तो अभी हम स्टार्ट किए हैं, देखते हैं इसमें कितना समय लगता है। तो आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सिंधु घाटी सभ्यता में। तो ये कुछ स्थल हैं और यहीं से स्टार्ट हम करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। तो इसमें जो जानकारी हमें ध्यान देना है तो यहाँ पे है कि सिंधु घाटी सभ्यता विश्व की सबसे प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है, सबसे पहली बात। और ये आपको ध्यान देना है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो विश्व की जितनी भी पुरानी सभ्यता है उन सभी सभ्यताओं में से एक है, पहली बात। इसे सिंधु घाटी सभ्यता के साथ साथ हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। कारण क्या है? कारण ये है कि सिंधु घाटी सभ्यता में खोजा जाने वाला जो पहला स्थल था वो हड़प्पा था, इसी कारण से इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। इसमें अगर हम लोग नामकरण की बात करेंगे तो कई नाम इसके हैं, जिसमें हम कई क्लास में आपको बताए भी हैं। सरस्वती सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता और प्रथम नगरी सभ्यता, ये कई नाम हैं, इसके पांच नाम हैं। तो इसमें हम देखते हैं कि इसे हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है। तो हड़प्पा सभ्यता कहने का कारण था कि ये खोजा जाने वाला पहला स्थल है, इस कारण से इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं।
यह आद्य ऐतिहासिक एवं हड़प्पा सभ्यता की कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। आद्य ऐतिहासिक क्यों? क्योंकि हम जब इतिहास को पढ़ते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि तीन तरीके से तीन भागों में हम इतिहास को बांटते हैं, ठीक ना। तीन भागों में हम इसको बांटते हैं और हम यहाँ पे देखते हैं कि तीन भागों में हमको इस इतिहास को अगर देखें तीन कालखंडों में बांटेंगे तो पहला रहेगा प्राग ऐतिहासिक काल, दूसरा रहेगा यहाँ पे आद्य ऐतिहासिक काल, प्री और प्रोटो, तो यहाँ पे रहेगा आद्य ऐतिहासिक काल और यहाँ पे रहेगा हिस्टोरिक काल यानी कि ऐतिहासिक काल। तो तीन भागों में इसको बांटते हैं। तो यहाँ पे आपका स्टोन एज रहता है पाषाण काल और यहाँ पे रहता है आद्य ऐतिहासिक काल में जितनी सभ्यताएं हैं तो इसमें आता है Indus valley Civilization, सिंधु घाटी सभ्यता। तो ये घटना अब हमको पढ़ना है। इसी घटना की हम बात करें, जब इसे हमको देखना है तो हम यहाँ पे देखेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता में क्या-क्या बात ध्यान देना। सबसे पहले अभी तक हमने आपको केवल नाम बताया है और जितने नाम हम आपको बता रहे हैं उन सभी के पीछे कारण है। हड़प्पा क्यों? क्योंकि जो है पहला स्थल है। कांस्य युगीन सभ्यता क्यों कहते हैं? क्योंकि कांसा एक मिश्र धातु है जो तांबा और टिन से मिलकर बना है, तांबा और प्लस टिन, तो ये दो धातुओं से मिलकर बना, इस कारण से इसे मिश्र धातु कहते हैं। और इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा इस समय हो रहा था, इसी कारण से इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं। और एक अभिलेख है जिसका नाम है सारगोन अभिलेख, और इस अभिलेख में इस सिंधु घाटी सभ्यता को मेलुहा भी कहा गया है, क्योंकि वो नाविकों का देश माना जाता था, तो इसी कारण से जो है इसे मेलुहा भी कहा गया है ये सारगोन अभिलेख में। एक हाजी पक्षी के लिए प्रसिद्ध था और इस काल का निर्धारण रेडियो कार्बन यानी कार्बन चौदह के तहत जो है किया जाता है। और सबसे जो मान्य तिथि माना जाता है सिंधु घाटी सभ्यता कब से कब तक विकसित थी, तो 2350 ईसा पूर्व से लेकर 1750 ईसा पूर्व तक। आपने कई डाटा सुने होंगे जिसमें कई जगह 2500 से बताया जाता है, 2500 ईसा पूर्व से, तो कई जगह 2200 ईसा पूर्व से बताया जाता है। हमें क्या मानना चाहिए? हमें सबसे ज़्यादा जो मान्य है उसी को मानना चाहिए। तो इसी के आधार पे हमें ध्यान देना है। बाकी जितने डाटा हैं सबको हम बता रहे हैं कि नई एनसीईआरटी के आधार पर, पुरानी एनसीईआरटी के आधार पर क्या डाटा होना चाहिए। तो इसमें हम देखते हैं कि नई एनसीईआरटी और पुरानी एनसीईआरटी के साथ साथ सबसे पहले क्या होता है कि यहाँ पे ये जो कार्बन चौदह है, इस पद्धति की खोज एक अमेरिका के प्रसिद्ध रसायन शास्त्री वी एफ लीवी द्वारा 1946 ईस्वी में की गई थी। इस पद्धति में जिस पदार्थ को कार्बन चौदह की मात्रा जितनी कम रहती है उतनी ही प्राचीन मानी जाती है। ऐसी एक कार्बन चौदह एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसी पद्धति है जिसमें इस इसका जो है जब देखते हैं, रिसर्च करते हैं तो ध्यान देते हैं कि कितना ज़्यादा समाप्त हुआ है, और जब इसकी मात्रा बहुत कम बचती है तो उसी को कहते हैं कि ये ज़्यादा समय पुरानी घटना है। लेकिन बात करें हम कुछ एनसीईआरटी के अनुसार कि इसका डाटा कितने वर्षों से है, किस तरीके से है, तो नई एनसीईआरटी के अनुसार जो अभी नई एनसीईआरटी आई हैं उनके अनुसार 2600 ईसा पूर्व से लेकर उन्नीस सौ ईसा पूर्व की घटना मानी जाती है इस सिंधु घाटी सभ्यता को। लेकिन सारगोन अभिलेख के अनुसार, जो कि मध्य एशिया का एक अभिलेख था जिसमें इसे मेलुहा कहा गया है, उसके अनुसार 3250 ईस्वी से 2750 ईसा पूर्व माना गया है, ईसा पूर्व से। यानी जब शुरू भी नहीं हुआ उसके पहले इसको समाप्त बता दिया गया है। और हमारा सबसे जो सर्वमान्य डाटा है वो है 2350 से 1750 ईसा पूर्व, जो कि ओल्ड एनसीईआरटी के अनुसार भी ये डाटा इसे मान्यता देता है, यानी कि इसे बताता है कि ये सही डाटा है। इतना ही नहीं, कई जगह जो है इसे अलग-अलग डाटा के रूप में जाना जाता है, लेकिन ये बात इतनी अभी याद रखिएगा, नई एनसीईआरटी, पुरानी एनसीईआरटी और उस अभिलेख के अनुसार जो सारगोन अभिलेख। बात की जाए कि इसकी खोज, इसकी जानकारी, इन सभी बातों से जुड़ी हुई बातों पर, तो सबसे पहले इसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले जो सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किए थे वो जॉन मार्शल उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में, जिनके ये जो है यहाँ पे खोज के लिए जॉन मार्शल के अनुसार दयाराम सहनी ने इसका उत्खनन किया था। 1924 ईस्वी में जॉन मार्शल भारतीय पुरातत्व विभाग के उस समय महानिदेशक थे, अध्यक्ष थे, तो इनकी अध्यक्षता थी, लेकिन खुदाई करने में जो मुख्य भूमिका थी वो दयाराम सहनी की, तो इसलिए कहा जाता है कि इसकी खुदाई 1921 ईस्वी में दयाराम सहनी ने किया था। जो पहला स्थल मिला था वो हड़प्पा था और हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है।
पाकिस्तान में रावी नदी के किनारे स्थित है। तो इस कारण से बताया जाता है कि दयाराम सहनी के द्वारा इसकी खोज की गई। इसे बताया जाता है कि सिंधु घाटी जो सभ्यता है, ये हड़प्पा सभ्यता के नाम से कहें या फिर सिंधु घाटी सभ्यता, इसकी अगर हम लोग विस्तार का, इसके विस्तार की बात करें तो ये क्षेत्रफल में तेरह लाख वर्ग किलोमीटर है। लेकिन वही डाटा जिस तरीके से इसके समय में कन्फ्यूजन है, उसी तरीके से इसके क्षेत्रफल क्षेत्रफल में भी इसका ओल्ड एनसीईआरटी के अनुसार 22 लाख वर्ग किलोमीटर माना जाता है और कई जगह नई एनसीईआरटी के अनुसार 20 लाख वर्ग किलोमीटर भी माना जाता है। तो कौन सा डाटा याद रखेंगे? तो हम लोग 22 लाख वर्ग किलोमीटर वाला याद रख सकते हैं, बहुत कम डाटा जो है बताया गया है। अब हम इससे कुछ बेसिक जानकारी, जिनमें कौन-कौन व्यक्ति जानकारी दिए हैं, कौन इसकी खुदाई किए हैं, तो उन लोगों के बारे में जानकारी देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसकी कुछ प्रारंभिक जानकारियों के बारे में, मतलब कुछ सामान्य जानकारी। तो 1826 ईस्वी में सबसे पहले सबसे पहले चार्ल्स मेसन ने चार्ल्स मेसन ने इस बात पर प्रकाश डाला था कि कोई एक सभ्यता है जिसका नाम है सिंधु घाटी सभ्यता, मतलब इस तरीके से उसके बारे में कुछ जानकारी उन्हें मिली। लेकिन अठारह ईस्वी में अलेक्जेंडर कनिंघम ने हड़प्पा का सर्वे किया, वहाँ से कुछ जानकारी प्राप्त की और अठारह ईस्वी के बीच जॉन ब्रंटन और विलियम ब्रंटन दो भाई थे, जिन्होंने लाहौर से कराची के बीच में एक रेलवे लाइन बिछा रहे थे और उन्हें अनजाने में हड़प्पा की ईंटों का प्रयोग किया, यानी उनको जानकारी नहीं थी ये कहाँ की ईंट हैं, और अनजाने में उन्होंने हड़प्पा की ईंटों का प्रयोग किया और इस प्रयोग के बाद भी उन्हें ये पता नहीं चला। और हमें तो लगता है कि इन लोगों को ये जानकारी मिली, लेकिन ये चाहते थे कि अगर इस जानकारी को हम लोगों को बताएंगे तो हम असभ्य कहलाएंगे इनकी तुलना में। इस कारण से इन लोगों ने इस जानकारी को दफनाने का कार्य किया। तो आगे देखते हैं हम लोग, तो ये बात वहाँ तक कैसे पहुँची कि इसकी खुदाई होना शुरू हुआ। तो इसमें 1856 में अलेक्जेंडर कनिंघम ने दूसरी बार फिर हड़प्पा का सर्वे किया, जो कि 1861 ईस्वी में भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की गई और इसमें गवर्नर जनरल लॉर्ड केनिन, ये लॉर्ड और नहीं कहना चाहिए इन लोगों को, ये केवल अपने सभी जितने लोग थे सब अपने नाम के आगे लगाते थे।
तो इनके यहाँ कलिंगम ए केनिंग के समय अलेक्जेंडर कनिंघम को इसका जनक बता बनाया गया, मतलब भारतीय पुरातत्व विभाग का इनको जनक बना दिया गया। किनको? तो अलेक्जेंडर कनिंघम को। और जब इन्हें जनक बनाया गया तब इन्होंने उस बारे में अधिक जानकारी इकट्ठा की। तो सर्वेक्षण करने वाले अलेक्जेंडर कनिंघम हैं, जानकारी देने वाले जॉर्ज मैसेंजर हैं, तो ये ध्यान दीजिएगा। और जो सर जॉन मार्शल हैं, ये दयाराम सहनी को हड़प्पा उत्खनन करने के लिए नियुक्त किए थे। इन्होंने चुना था कि इसका उत्खनन करने के लिए एक व्यक्ति को चुना जाए, तो वो व्यक्ति थे दयाराम सहनी। और 1922 ईस्वी में सर जॉन मार्शल ने राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के लिए इनको नियुक्त किया और 1921 में हड़प्पा के लिए दयाराम सहनी को और 1922 में मोहनजोदड़ो के लिए राखल दास बनर्जी को। और 1924 ईस्वी में सिंधु घाटी सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता का नामकरण भी करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो जॉन मार्शल। अब देखिए, चार लोगों के नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं जो आपको रीजन के साथ पता होना चाहिए। पहला दयाराम सहनी, और इनको याद रखेंगे उत्खननकर्ता के रूप में। दूसरे हैं मैसेंजर, और मैसेंजर को आप याद रखेंगे जानकारी के रूप में। और तीसरे जो हैं जिनका नाम मार्शल, जॉन मार्शल, इन्हें आप याद रखेंगे किसके रूप में? तो नामकरण के रूप में। और लास्ट बट not least जो कलिंगम हैं, कनिंघम को आप याद रखेंगे सर्वेक्षण के रूप में। ये चार लोगों के नाम आपको याद होने चाहिए कारण के साथ। तो इसमें ये जानकारी आपको पता होनी चाहिए। अब इनको हम देखते हैं इस चित्र को, तो यहाँ पे कुछ स्थल जो अभी हमने आपको बताया वो कुछ स्थल हैं, और इसमें कुछ इम्पोर्टेंट स्थल के रूप में जैसे हड़प्पा है, मोहनजोदड़ो है, इधर मेहरगढ़ है, और इधर जो है मोहनजोदड़ो है, लोथल है, कालीबंगा, धोलावीरा, ये कुछ इम्पोर्टेंट जो है यहाँ पे स्थल हैं। तो इसमें अब हम बात करते हैं कि इसका विस्तार कैसा है, तो त्रिभुजाकार है। और बात की जाए अब इसके उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी, पश्चिमी जो स्थल हैं जिनका नाम अभी जिसकी हम जिक्र कर रहे थे वो चीज़ है, तो ये जम्मू कश्मीर में, ठीक ना, यानी देखिए किस तरीके से, तो इस चित्र को आप ध्यान में रखिएगा। हम बात कर रहे हैं यहाँ उत्तरी बिंदु की, सबसे नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट पॉइंट यानी सबसे नॉर्दर्न पॉइंट की, तो ये मांडा है, नाम है इसका मांडा, और किस राज्य में है? तो जम्मू कश्मीर में है।
जो चेनाब नदी के पास है। चेनाब नदी के पास मांडा उस स्थान का नाम है। जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है, जो अभी केंद्र शासित प्रदेश है। फिर हम बात करते हैं यहाँ पे सबसे पूर्वी स्थल की। तो सबसे पूर्वी स्थल जो है वो आलमगीरपुर है, जो उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश में हिंडन नदी के किनारे है। ये सबसे ईस्टर्न पार्ट है, ये सबसे नॉर्थ ईस्ट यानी कि सबसे जो है नॉर्दर्न पार्ट है। अब हम सबसे दक्षिणी और सबसे पश्चिमी को भी देख लेते हैं। तो सबसे दक्षिणी की अगर बात की जाए तो सबसे दक्षिणी स्थल कौन सा है? दैमाबाद है। किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में है। किस नदी के पास गोदावरी और इसकी एक सहायक नदी है प्रवरा, तो प्रवरा नदी पर है जो कि गोदावरी नदी की सहायक नदी है। और सबसे पश्चिम में बात की जाए तो सुर सुतकांगेडोर है, सुतकांगेडोर जो पाकिस्तान के बलूचिस्तान में स्थित है। नदी कौन सी है? तो दास्क नदी है, दास्क नदी है, ठीक ना, यहाँ पे दास्क लिखिएगा, दास्क नदी है। लेकिन अगर बात की जाए तो यहाँ से इस तरीके से ऊपर से लेकर, एक मिनट, ठीक, यहाँ ऊपर से लेकर अगर हम देखेंगे यहाँ से तो ये चौदह सौ किलोमीटर है, चौदह सौ किलोमीटर। और अगर इस तरीके से देखेंगे तो ये सोलह सौ किलोमीटर है। तो जब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके सामने उस तरीके का डाटा जो निकल के आएगा, ऐसे इस तरीके से जो है ये लंबाई चौड़ाई में बात कर रहे हैं। टोटल यहाँ पे जो आ रहा है तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा एरिया आ रहा है इसका। तो इसी तरीके से जो है इसका जो क्षेत्रफल विस्तार है। अब अगर हम लोग बात करें इसमें तो कुछ स्थल हैं और उन्हीं स्थलों के बारे में ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये तो जानकारी इस तरीके से थी, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है उस पर हम चर्चा करते हैं। और इसमें सबसे पहली बात है कि नवीनतम आंकड़ों के अनुसार यह सभ्यता 400 से 500 वर्षों तक विद्यमान रही। कुछ नए डाटा हैं और जिनके अनुसार ये मानना है कि यह सभ्यता 400 से 500 वर्षों तक बनी रही। 2350 ईसा पूर्व से लेकर जो यहाँ 2200 लिखा गया है और 1750 ईसा पूर्व जो यहाँ पे 2000 लिखा गया, तो इनके बीच का अगर हम गैप देखेंगे तो यहाँ इस बीच में 2000 से लेके यहाँ 2200 से लेके 2000 ईसा पूर्व के मध्य में इसमें परिपक्व अवस्था में आई, यानी कि इस समय यह सबसे ज़्यादा विकसित थी।
और इस सभ्यता में परिपक्व अवस्था में छह बड़े स्थल थे। छह सबसे बड़े स्थल जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। एक है मोहनजोदड़ो, दूसरा है हड़प्पा, और एक है गढ़वारी वाला, और दूसरा है धोलावीरा, फिर राखी गढ़ी और कालीबंगा। इन छह स्थानों को आप याद रखेंगे। और इस सभ्यता में अब तक कुल 350 से अधिक स्थल हैं जो खोज में आ चुके हैं। कई जगह तो इसके डाटा बहुत अधिक मिल चुके हैं और सबसे ज़्यादा गुजरात में है। और सिंधु घाटी सभ्यता में हम देखें हड़प्पा का सर्वप्रथम उत्खनन जो हुआ वो 1921 में दयाराम सहनी के द्वारा, और इसी कारण से इसे हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है। और हड़प्पा के टीलों की सर्वप्रथम जानकारी 1826 ईस्वी में चार्ल्स मेसन ने दिया। तो जानकारी देने वाले चार्ल्स मेसन या मैसेंजर कह सकते हैं। और हड़प्पा सभ्यता से दो टीले प्राप्त हुए जिसमें पूर्वी टीला और पश्चिमी टीला। ये किस तरीके की बात है, इस पे हम चर्चा करते हैं। तो पश्चिमी टीले और पूर्वी टीले में अगर हम लोग देखते हैं तो देखिए इसमें बताया जा रहा है कि पश्चिमी टीला जो है वो दुर्गीकृत टीला है, यानी दुर्ग से रहित टीला। तो इसमें जो बात की जा रही है टीले की, पहले इसमें देखते हैं हम कि दो तरीके के टीले थे, ठीक ना। एक जो है इसमें पश्चिमी टीला होता था, एक पूर्वी टीला, एक पश्चिमी टीला, एक पूर्वी टीला। जो टीला या गढ़ी होता था इसे टीला या गढ़ी कहते थे। इसके चारों तरफ से रक्षा दीवार होती थी, ठीक ना। इसके चारों तरफ रक्षा दीवार होती थी। एक तरीके से दो टीले बनाए जाते थे और एक जो होता था इसके चारों तरफ से एक रक्षा दीवार होती थी जो पक्की ईंटों की बनी होती थी। ये रक्षा दीवार पक्की ईंटों की बनी होती थी और एक नगर होता था और नगर में ऐसी कोई भी रक्षा दीवार नहीं होती थी। यहाँ पर रहने वाले जो लोग थे वे पुरोहित, ब्राह्मण, क्षत्रिय लोग रहते थे। और यहाँ पर रहने वाले लोग कुछ प्रशासनिक, इधर प्रशासनिक लोग भी रहते थे। यहाँ पे किसान, मध्य वर्ग के लोग और सेवा करने वाले जितने भी लोग थे ये सब यहाँ रहते थे, व्यापारी वगैरह। यहाँ पर इसलिए रक्षा दीवार बनाई जाती थी ताकि बाढ़ से और बाहरी आक्रमण से इसे बचाया जा सके। इसी कारण से यहाँ पे रक्षा दीवार बनाई जाती थी।
जबकि यहाँ पर कोई रक्षा दीवार नहीं है, लेकिन कुछ स्थानों पर मिली है जिन्हें अभी हम देखते हैं कि वो कौन से स्थान थे। जिसमें एक स्थान है लोथल है, कुछ अपवाद के रूप में एक जो है सुरकोटड़ा है, तो ऐसे कुछ अपवाद भी यहाँ पे मिले हैं। चन्हूदड़ो वो है जहाँ पे कोई दीवार नहीं है, ना यहाँ पे रक्षा दीवार ना यहाँ पे रक्षा दीवार, तो उन पे भी हम चर्चा कर लेते हैं, लेकिन ये इसी तरीके से निर्मित होते थे। तो हम अभी हड़प्पा के बारे में देख रहे हैं और हड़प्पा सभ्यता से दो ही टीले, यहाँ पे दो टीले प्राप्त हुए, कई जगह तीन तीन प्राप्त हुए। तो जिनमें पूर्वी टीला नगर और पश्चिमी टीला दुर्गकृत टीला होता था, यानी दुर्ग से बना होता था। एक तो पूर्वी को नगर कहते थे और पश्चिमी को दुर्ग रहित होता था और उसमें जो है रक्षा दीवार होती थी। जो ऊंचे स्थान पर जो दुर्ग होता था वो ऊंचे स्थान पर स्थित रहता था। और हड़प्पा में वास्तविक यानी कि स्वास्तिक चिन्ह भी मिला है, हड़प्पा से स्वास्तिक चिन्ह मिला है। और इस काल में देवताओं की मूर्तियां प्राप्त हुई, लेकिन मंदिर बनाना आरंभ नहीं हुआ था। मतलब देवताओं की कुछ मूर्तियां मिली हैं, मातृदेवी की मूर्ति इस तरीके से, लेकिन इसमें कहीं भी मंदिर वगैरह नहीं बने हैं। बात की जाए इसमें तो अन्नागार मिला है, छः छः पंक्तियों के बारह अन्नागार मिले हैं। और इस हड़प्पा में हम देखते हैं तो यहाँ से बताया जाता है कि गर्भ से निकलता हुआ पौधा मिला है जिससे उर्वरता की देवी कहा जाता है। और इसी सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल मोहनजोदड़ो माना गया है। तो यहाँ से मोहनजोदड़ो स्टार्ट हो गया। एक मिनट रुकिएगा, हम पहले हड़प्पा के बारे में आपको कुछ और वस्तुएं मिली हैं जिनको बता देते हैं। हड़प्पा से और क्या-क्या हमें याद रखना है। तो हड़प्पा में सबसे पहले आपको अन्नागार याद रखना है, ठीक ना, अन्नागार और स्नानागार। साथ में आपको यहाँ पर याद रखना है कि यहाँ से मिली है मातृ देवी की मूर्ति, मातृ देवी की मूर्ति, और मातृ देवी की मूर्ति के साथ यहाँ से मिली है ओखली। ओखली के साथ साथ यहाँ से क्या मिली है, तो ओखली के साथ यहाँ पे मिले हैं ताबूत। ताबूत के साथ यहाँ पे मिले हैं आर एच थर्टी सेवन कब्रिस्तान।
आर एस थर्टी सेवन कब्रिस्तान। इतनी चीज़ें यहाँ पे हड़प्पा में आप और याद रखिएगा। साथ में यहाँ पे हाथी की खोपड़ी और स्वास्तिक चिन्ह भी मिला है, स्वास्तिक चिन्ह भी यहाँ पर मिला है, तो इसको भी याद रखिएगा कि यहाँ से स्वास्तिक चिन्ह भी मिला है। इतनी बात आप हड़प्पा में याद रखेंगे। जो हड़प्पा से केवल मिलने वाले स्थल हैं, जो जो मतलब सामान मिले हैं, वो सभी चीज़ें। अब अगर हम बात करें तो ये हड़प्पा जो है, हड़प्पा पाकिस्तान के, ठीक ना, ये पाकिस्तान के, पाकिस्तान में एक प्रांत है पंजाब प्रांत, और पंजाब प्रांत में अगर हम बात करें तो पंजाब प्रांत के साहीवाल ज़िले में, साहीवाल ज़िले में ये मिला है, ठीक ना, यहाँ साहीवाल इस तरीके से रहेगा, साहीवाल ज़िले में ये मिला है, पंजाब प्रांत के साहीवाल ज़िले में। इसमें अगर हम बात करें तो उत्खननकर्ता, उत्खननकर्ता के रूप में अगर हम बात करें तो सबसे पहले उत्खननकर्ता कौन रहेंगे तो दयाराम सहनी थे, दयाराम सहनी। और अगर बात करें खोजकर्ता के रूप में तो याद रखा जाता है माधो स्वरूप को, माधो स्वरूप दास को, ठीक ना, स्वरूप वत्स को, स्वरूप दास नहीं रहते हैं, माधो स्वरूप वत्स रहते हैं, इनको आप याद रखिएगा। और साथ में इन्हें जो है खोजकर्ता के रूप में ही माधो स्वरूप वत्स के साथ साथ व्हीलर को भी याद रखा जाता है, तो व्हीलर को भी आप याद रखेंगे, व्हीलर। ये जो है इसमें हड़प्पा के खोजकर्ता और उत्खननकर्ता हैं। फिर अगर हम बात करें तो ये किस नदी पर है, तो आपको हमने बताया कि ये जो है रावी नदी पर है। और इतनी बात आपको हड़प्पा के बारे में याद रखना है। अब हम बढ़ते हैं मोहनजोदड़ो की ओर। तो मोहनजोदड़ो में हम देखते हैं कि यहाँ से क्या-क्या मिला है। तो एक तो आयताकार मुहर, और मोहनजोदड़ो सबसे बड़ा स्थल था और भारत में सबसे बड़ा स्थल है, पूरे सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल मोहनजोदड़ो था और भारत का सबसे बड़ा स्थल राखीगढ़ी था। मोहनजोदड़ो का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो मृतकों का टीला होता है, यानी कि मृतकों का टीला, ढेर सारे कंकाल मिले हैं तो उसी को हम कहते हैं कि ये जो है क्या है, मृतकों का टीला है। इसके उत्खननकर्ता कौन थे? सर्वप्रथम इसके उत्खननकर्ता कौन थे? तो उत्खननकर्ता 1922 ईस्वी में राखलदास बनर्जी थे।
इसे सिंध के बाग यानी कि नखलिस्तान के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ से वृषभ युक्त मुद्रा प्राप्त हुई है और स्नानागार में सर्वप्रथम गिरी पुष्पक यानी जिप्सम का प्रयोग किया गया था उसे बनाने में, तो यहाँ से स्नानागार भी मिला है। और मोहनजोदड़ो की सबसे महत्वपूर्ण खोज विशाल स्नानागार थी, जो एक आयताकार जलाशय था जो ग्यारह दशमलव आठ आठ मीटर लंबा और सात दशमलव जीरो एक मीटर चौड़ा था और दो दशमलव चार तीन मीटर गहरा था। इतना मतलब उसका डाटा है। एक विशाल स्नानागार धर्म अनुष्ठान संबंधी स्नान के लिए बनाया गया था कि किसी धर्म पे जो है सब लोग इकट्ठा होके वहाँ पे स्नान वगैरह करेंगे। उस समय जो जॉन मार्शल थे उन्होंने तत्कालीन विश्व का ये आश्चर्यजनक निर्माण कहा है कि ऐसा निर्माण कहीं पूरे विश्व में नहीं हुआ है। और इस सच्चाई भी है कि जहाँ अंग्रेज लोग आके यहाँ सभ्यताओं की बात करते हैं, हमारे यहाँ सभ्यता उनके जब वो सभ्यता का नाम भी नहीं जानते होंगे उसके पहले यहाँ पे विकसित हो चुकी थी। यहाँ इसके उत्तर में, उत्तर और दक्षिण में सीढ़ियाँ बनी हुई थी और इसके उत्तर दक्षिण में कपड़े बदलने के मतलब कि यहाँ पे जैसे कई जो है कक्ष बने हुए थे। यहाँ पे आप देखेंगे तो सीढ़ियाँ बनी हुई थी। तो इस तरीके के इसमें जो है कई, और यहाँ से देखेंगे हम तो कई वस्तुएं हैं जो ज़्यादा ध्यान देना है, जैसे नर्तकी की मूर्ति। नर्तकी की मूर्ति यहीं से मिली है। इसे डांसिंग गर्ल भी कहा जाता है। नर्तकी की मूर्ति जो कांस्य धातु की बनी हुई थी और इसमें लोगों की जितने भी सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे ना, इनको लिपि का कोई ज्ञान नहीं था। इनकी लिपि चित्रात्मक लिपि थी, भाव चित्रात्मक, जो दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती थी। यानी जो है हम देखते हैं ये लिखी कैसे जाती थी, तो ये दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती थी, जिसे आज तक पढ़ा नहीं गया है। ऐसा जो है पहुँच के गए हैं कि जिसे आज तक हम पढ़ नहीं पाते हैं, ऐसी इनकी लिपि थी। और सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे प्रथम नगरी जो सभ्यता भी इसे कहा जाता है। और इसमें शहर ग्रिड प्रणाली में बसे हुए थे, मतलब सड़क एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, तो इसे कहते थे ग्रिड प्रणाली। इसके जितने भी मुख्य दरवाजे होते थे वो मार्ग पर यानी रास्ते पर नहीं खुलते थे।
बल्कि जो है पीछे की ओर इसके दरवाजे खुलते थे और लोथल के नगर दरवाज़ों के मुख्य सड़क की ओर खुलते थे। केवल एकमात्र ऐसा स्थल था जिसके दरवाजे सड़क की ओर ही खुलते थे लोथल, क्योंकि वह एक व्यापारिक केंद्र था। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो और अन्य प्रमुख नगर ईंटों से बने थे, कई जगह जो है मतलब पक्की ईंटों से, और जबकि कालीबंगा और रंगपुर ये कच्ची ईंटों से बने थे, बाकी सब जो है पक्की ईंटों से बने हुए थे। एक इतिहासकार हैं पिगट, इसने इन्होंने कहा कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी, यानी एक स्थान की उसी एक ही सभ्यता की दो दो राजधानी थी। और सिंधु घाटी सभ्यता में मातृ सत्तात्मक संयुक्त परिवार होता था, यानी यहाँ पे मातृ सत्तात्मक था, क्योंकि बड़ी मात्रा में मातृ देवी की मूर्ति मिली है, इसीलिए माना जाता है कि एक मातृ सत्तात्मक था। और अगर हम बात करें तो मोहनजोदड़ो से क्या-क्या जो है अधिक जो वस्तुएं मिली हैं, तो उनमें अगर हम लोग बात करें तो पहले हम बात कर लेते हैं कि यहाँ से क्या-क्या और मिला है। तो मोहनजोदड़ो से अगर हम देखें तो ये कहाँ स्थित है, तो ये पाकिस्तान के पंजाब, वो पंजाब प्रांत में था, तो ये पाकिस्तान के पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है, ठीक ना, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। और सिंध प्रांत के लरकाना ज़िले में, सिंध प्रांत में एक लरकाना ज़िला है, वहाँ पर ये स्थित है। बात की जाए इनके खोज की तो आपको हमने अभी बताया कि इनकी खोज करने वाले कौन थे, तो राखल दास बनर्जी थे। लेकिन उत्खननकर्ता की बात करें तो यम के और साथ में जो है व्हीलर थे, यम के मैकेंजी और व्हीलर, व्हीलर थे, ठीक ना। एक मिनट, थोड़ा सा लिखने में जो हम लिख रहे हैं वो सही नहीं होगा, मतलब कि डायरेक्ट स्क्रीन पे लिख रहे हैं इसी पे तो उतना बढ़िया लिख, लिखते नहीं बन रहा है। बाकी अगर बात की जाए तो किस नदी पे था, तो सिंधु नदी पे था, सिंध नदी पे, ठीक ना, ये सिंध नदी पे था। और इसमें अगर हम लोग बात करें तो कुछ क्या-क्या मिले हैं, तो जैसे यहाँ पे मिलने वाले स्थानों में अगर देखा जाए तो एक तो सबसे पहली बात है कि यहाँ पे 10 मीटर चौड़ी एक सड़क मिली है, जिसे याद रखिएगा। 10 मीटर चौड़ी एक सड़क, ठीक ना, 10 मीटर चौड़ा एक सड़क मिला है जिसे जो है राजपथ कहा गया है, उसे राजपथ कहा गया है और वो 10 मीटर चौड़ा है, राजपथ उसे कहा गया है, वो 10 मीटर चौड़ा है। और फिर हम देखते हैं तो इसी के साथ साथ जो है यह भी मिले हैं, कपास के साक्ष्य भी मिले हैं। फिर आगे हम बात करते हैं लोथल के बारे में, ठीक ना, लोथल के बारे में बात कर लेते हैं। और लोथल में हम देखेंगे लोथल नगर के उत्खननकर्ता जो थे वो एस आर राव थे, रंगनाथ राव। और यह एक व्यापारिक नगर था जो उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में इसकी खोज की गई। यहाँ से गोदीवाड़ा मिलता है और जो सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी कृति थी। सागर तट पर यह स्थित था और पश्चिम एशिया से इसके जो है व्यापार होते थे। ये प्रमुख बंदरगाह था, लोथल एक प्रमुख बंदरगाह है और इसके व्यापार पश्चिम एशिया से होते थे। यहाँ पे फारस की मुहर भी मिली है। इतना ही नहीं, यहाँ से चावल की भूसी के साक्ष्य भी मिले हैं जो कि रंगपुर और लोथल दोनों जगह से मिले हैं। फिर अगर हम लोग इसमें देखना चाहें तो लोथल जो है कहाँ स्थित है, तो ये गुजरात में, हमारे भारत के गुजरात में स्थित है। और गुजरात में अगर हम लोग देखें तो अहमदाबाद ज़िले में, गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में ये स्थित है। अहमदाबाद ज़िला, अहमदाबाद ज़िले में स्थित है, गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में स्थित है। और अगर बात की जाए तो इसकी खोज करने वाले उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी यहाँ पे रहना चाहिए, ठीक ना। हम शायद एक मिनट देखते हैं, सत्तावन नहीं रहेगा, तिरपन रहेगा, चन्हूदड़ों का तिरपन है, तिरपन से चौवन के बीच में ही रहेगा, ठीक ना। यहाँ पे आप याद रखिएगा, तिरपन से चौवन के बीच में। किस नदी पर है, तो भोगवा नदी पर है, ये भोगवा नदी पर स्थित है। और यहाँ से अगर हम लोग बात करें तो क्या-क्या मिला है, तो जैसे फारस की मुहर, शतरंज भी यहाँ पे मिला है, शतरंज की खेल और फारस की मुहर याद रखिएगा। साथ साथ यहाँ से जो है हम जानते हैं कुछ हाथी के दांत जैसे कुछ पैमाने मिले हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा लोथल में। फिर हम बात करते हैं चन्हूदड़ों की ओर, और चन्हूदड़ों में हम देखते हैं कि यहाँ से क्या-क्या चीज़ें हमें ध्यान देना है।
तो चन्हूदड़ो में अगर देखें तो 1935 में मैके जी ने इसमें इसकी सर्वप्रथम खोज की और 1931 ईस्वी में एम जी मजुमदार ने इसकी खोज की। तो मजुमदार को ज़्यादा श्रेय दिया जाता है। और इसमें अगर हम लोग देखें तो ये कहाँ स्थित है, तो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। और सिंध प्रांत के नवाब शाह, ठीक है ना, एक ज़िला है वहाँ पे नवाब शाह ज़िला, नवाब शाह एक ज़िला है नवाब शाह, और उसी नवाब शाह ज़िले में स्थित है चन्हूदड़ो। और चन्हूदड़ो की खोज करने का जो श्रेय दिया जाता है वो दिया जाता है मजुमदार को। और अगर बात की जाए तो ये किस नदी पर स्थित है, तो ये भी सिंध नदी पर स्थित है, सिंध नदी पर स्थित है। और इसमें से यहाँ जितनी भी चीज़ें मिली हैं वो सब के सब जो है मेकअप की सामग्री मिली है, यानी कि जितने भी चीज़ें इसमें अब मिलेगी आप सब जानते हैं। तो इसमें से जितनी भी चीज़ है वो सभी की सभी वस्तुएं यहाँ से मिली हुई हैं। यह एक औद्योगिक नगर भी था। यहाँ से मनके, सीप, अस्थि, मुद्रा बनाने के प्रमुख केंद्र भी इसे माना जाता है। तो यहाँ से सभी वस्तुएं मिली हैं। साथ साथ यहाँ पे वक्राकार ईंट भी मिले हैं, वक्राकार ईंट भी यहीं से मिले हैं। और इतना ही नहीं, यहाँ पे वक्राकार ईंट के साथ साथ यहाँ से आप ध्यान देंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा कि कुछ अलंकृत ईंट भी मिले हैं। वक्राकार ईंट के साथ साथ अलंकृत ईंट, और अलंकृत ईंट के साथ साथ अगर आप देखेंगे तो यहाँ से कुछ खिलौने भी मिले हैं। तो इतनी चीज़ें आपको चन्हूदड़ो में याद रखना है, जो जो चीज़ें यहाँ से मिली हुई हैं। फिर हम आगे देखते हैं तो आगे हमारे सामने ये भी कुछ यहाँ पे वस्तुएं हैं जिनका हम पहले ही बता दिए आपको, अभी लिखे भी हैं, ठीक है ना, इसका ख्याल नहीं आया हमको। तो ये भी है कि यहाँ से कुत्ते का पीछा करते हुए बिल्ली का भी साक्ष्य मिला है। और नारी सौंदर्य के प्रसाधन जितने भी चीज़ें मतलब रहती हैं, और फिर साथ साथ कुछ मतलब इस तरीके से वस्तुएं और साथ साथ अलंकृत ईंट, हाथी, अलंकृत हाथी भी मिला है और साथ साथ अलंकृत ईंट भी मिला है। यहाँ से कुछ झुंगर झांगर सांस्कृतिक अवशेष भी मिले हैं। फिर हम बात करते हैं कालीबंगा की।
कालीबंगा सभ्यता की एक खोपड़ी है जिसमें छह छेद हैं, वहाँ से मिली है एक खोपड़ी। अर्थात शल्य चिकित्सक का भी ज्ञान था। यहाँ से और कई साक्ष्य मिले हैं। तो सबसे पहले कालीबंगा की अगर हम लोग बात करें तो कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ ज़िले में स्थित है, ठीक ना। यानी कि ये हनुमानगढ़ जिला, हनुमानगढ़ ज़िले में स्थित है। राजस्थान में हनुमानगढ़ जिला है और उस हनुमानगढ़ ज़िले में कालीबंगा स्थित है। बात करें तो इसकी खोज आलमनंद घोष ने उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया था। आलमनंद घोष, आलमनंद घोष ने उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में इसकी खोज की थी। इसमें अगर हम हम लोग देखते हैं तो कालीबंगा में इसके उत्खननकर्ता के रूप में, खोजकर्ता के रूप में, उत्खननकर्ता आलमनंद घोष और खोजकर्ता के रूप में वी के थापर को याद रखा जाता है। किस नदी पर स्थित है? तो घग्गर नदी पर स्थित है। घग्गर नदी एक है और ये घग्गर नदी पर स्थित है, ठीक ना। ये घग्गर नदी पर स्थित है, घग्गर नदी पर स्थित है। और इसमें से जो अवशेष मिले हैं वो कौन-कौन से अवशेष मिले हैं? तो यहाँ से अवशेषों की अगर हम लोग बात करें तो अलंकृत ईंटों के साक्ष्य, कपास की खेती के साक्ष्य, ऊंट हस्तियों के साक्ष्य, भूकंप के साक्ष्य, दो वर्ष फसल उगाने के साक्ष्य, जुते हुए खेत के साक्ष्य। और कालीबंगा का अर्थ क्या होता है? तो कालीबंगा का अर्थ होता है काली चूड़ियाँ। तो यहाँ से जुते हुए खेत के साक्ष्य भी मिले हैं। कालीबंगा में शवों के अंत्येष्टि कार्यक्रम यानी जो अंतिम संस्कार होता है उसके भी साक्ष्य मिले हैं। तो पूर्ण समाधिमान तीन प्रकार के और आंशिक समाधिमान और दाह संस्कार, इसके भी प्रमाण कालीबंगा से मिले हैं। फिर बात करते हैं धौलावीरा की। तो धौलावीरा की अगर हम लोग बात करें तो धौलावीरा गुजरात के कच्छ के भचाऊ तालुक तालुका में स्थित है, ठीक ना। यानी कि धौलावीरा की अगर हम लोग बात करें तो धौलावीरा गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है, ठीक ना। एक कच्छ जिला है, वहाँ स्थित है। और जेपी जोशी ने इसकी खोज की थी। जेपी जोशी, जेपी जोशी ने इसकी खोज की थी उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। उत्खननकर्ता जेपी जोशी थे और खोजकर्ता के रूप में रविंद्र सिंह बिष्ट थे। तो ये दो लोग इसमें इम्पोर्टेंट रहेंगे। किस नदी पे स्थित है? तो लूनी नदी पर स्थित है, लूनी नदी, ठीक ना।
एक नदी है लूनी नदी, ये लूनी नदी पर स्थित है। फिर हम लोग देखें तो यहाँ पे अगर हमको ध्यान देना क्या है तो यह स्थल अद्भुत नगर है और दुर्ग प्राचीर तथा अति विशिष्ट जल प्रबंध व्यवस्था के कारण सिंधु सभ्यता का अनूठा नगर इसे माना जाता है। फिर आगे अगर हम लोग देखें तो यहाँ से स्टेडियम के साक्ष्य, सोलह कृत्रिम जलाशय और फिर कुछ पालिश युक्त सूचना पट भी मिले हैं। और फिर बात कर लेते हैं सुरकोटदा की। तो सुरकोटड़ा की अगर हम लोग बात करें तो ये कहाँ स्थित है? एक कच्छ गुजरात में स्थित है, गुजरात के कच्छ ज़िले में ये भी स्थित है। और इसमें अगर हम लोग देखें तो इसकी जगपति जोशी ने इसकी खोज की थी। जगपति जोशी जगपति जोशी ने इसकी खोज की थी और उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में, सड़सठ नहीं बहत्तर रहेगा, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में जगपति जोशी ने। फिर इसमें अगर हम लोग बात करें तो यहाँ से क्या क्या मिला है, तो यहाँ से हमें घोड़े की अस्थियाँ मिली हैं और सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को घोड़े का ज्ञान नहीं था। रंगपुर स्थल गुजरात के काठियावाड़ जिले में स्थित है। अब रंगपुर के बाद, रंगपुर के बारे में बात कर लेते हैं, छोटे छोटे हैं जो गुजरात के काठियावाड़ जिले में स्थित है, जहाँ से चावल के दाने के साक्ष्य मिले हैं और जो वही इसी कारण से वहाँ पे भूसी के भी साक्ष्य मिले हैं। तो इसमें अगर हम लोग देखें तो रंगनाथ राव ने इसकी खोज की थी उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में, रंगनाथ राव ने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। फिर हम देखते हैं तो यहाँ से लोग यातायात के लिए दो पहिए और चार पहिए का भी प्रयोग करते थे, यानी बैलगाड़ी का भी प्रयोग करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता में समाज चार भागों में बटा हुआ था। पुरोहित थे, व्यापारी वर्ग, किसान वर्ग और श्रमिक वर्ग। ये स्थानों स्थलों के बाद हम देखते हैं कि वहाँ पे समाज कैसा था। तो यहाँ के लोग शांतिप्रिय लोग थे, ये अत्यंत कम मात्रा में हथियार रखते थे, तलवार से इनको कोई परिचय नहीं था, ये लोग लोहे से अपरिचित थे। कांसा यानी तांबा और टीन के प्रयोग से बना है, इसे मिश्र धातु कहते हैं। इस सभ्यता में सोने और चांदी का प्रयोग करते थे और यहाँ के पुरुष और महिलाएँ ज़्यादा जो है मतलब गहने पहनते थे, जिसे जवा जवाहरात हम लोग कहते हैं एक तरीके से। और यहाँ पे जो है हम देखते हैं तो मनोरंजन के लिए पशु पक्षियों की लड़ाई करवाई जाती थी, उनके कुछ खेल होते थे, शतरंज जैसे शिकार, मछली, ये सब करने का कार्य इनका था।
बाकी ये जितना आपका सिंधु घाटी सभ्यता था इसमें सब कुछ कवर हो गया है, अब कुछ नहीं इसमें बचा होगा, ठीक ना। सब कुछ हमने कवर कर लिया है सिंधु घाटी सभ्यता से। बाकी बहुत सारे स्थल हैं उस तरीके से, राखी गढ़ी है, बनवाली है, रोपड़ है, दैमाबाद है, सभी के बारे में जो है इतना ज़्यादा वो नहीं पूछा जाता है। बात करें तो रोपड़ जो है, रोपड़ जिला पंजाब में स्थित है। यज्ञदत्त शर्मा ने इसकी खोज की थी उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में, ठीक ना, जो कि सतलज नदी पर स्थित है। और इसी तरीके से कई स्थल अगर हम लोग बात करें तो राखी गढ़ी ये हिसार जिला है हरियाणा का, जिसमें जो है अगर आ, एक अमरेंद्र नाथ नाम के व्यक्ति थे जिन्होंने खोज किया था, जो घग्गर नदी पर स्थित है। तो इस तरीके से जो है छोटी छोटी बातें हैं। बाकी अगर हम लोग बात करें तो ये जितने इम्पोर्टेंट थे उनके बारे में हमने आप लोगों को बता दिया है। अब अगर हम लोग देखते हैं तो एक धातु का रथ दैमाबाद से थोड़ा सा याद रखिएगा कि दैमाबाद में एक जो है मिला है, दैमाबाद में धातु का रथ जो कभी-कभी पूछा जाता है, धातु का रथ, ठीक नहीं, धातु का रथ याद रखिएगा। बाकी रोपड़ से कृषि, गेहूं, चावल के साक्ष्य मिले हैं और बनवाली से तो जौ, मिट्टी और हल की आकृति। तो thanks, take care, bye bye, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए और कल आप लोगों का एग्ज़ाम भी है।